अतारा ने हरिशंद से का श्वामी मेरा एक ही बेटा है यदि मेरे बेटा को कुछ हो गया तो मैं मर जाऊंगी मेरे बेटा को बचालो श्वामी उसी शमय विश्वा मित्र गए कमंडल में जल भर कर लाए और कहा हरिशंद पिला दे अपनी बेटा को पानी क्यों अगर तुम मेनों में से एक भी मर गया ना तो मेरा कर्ज कैसे अदा होगा हरिशंद ने का रगकुल रीत सदा चले आई और प्राण जाए पर बचन न जाए चाहे कुछ भी हो जाए जहां तक मेरा राज्य है बहां तक मेरा संकल्प है चाहे बेटा मरे चाहे पतनी मरे और चाहे मैं जरूरत नहीं में खुद ही पानी पानी है चलिए कासी नगरिया के किनारे पहुंचे कासी को जुकर प्रणाम किया है कासी मैया मेरे धर्म की रच्छा करना इधर विश्वा मित्रावा दे रहे हैं कासी के लोगों मैं तीन प्राणियों को बेचने आए है गर कोई खरीदार जो तो आजाए खासी बीच बगरिया में बगरिया में और तीमत होई रही बजरिया में आ है काकी पीच बगरिया में बजरिया में अरे खीमत होई रही बजरिया है शर्वर अरे पिया पियारा ली चिलावो अरे पियारा ली कर्दावो अपनों नाये थोई थी खावो अपनों नाये थे भोई खावो जखे लग रही दे सच गरिया में, जिननी आमें, पर फीमत होई रही पजरिया में और आदे काशी के लोगों में तीन प्राणी बेचने आए हें कोई खरीदार हो तो आ जाए एक तम से चारों तरब से भीड कठी हो गई अरे अभी तक पसू बिकते थे अभी इंशान बिकना शुरू हो गए अच्छा उस भीड को चीलती हुई एक वेश्या आई और उस वेश्या ने आकर के तारा का मोल किया है बगवन इसकी कीमत क्या है बोले बीस भार सोना कोई विलो मैया तारा ने देखा तो चरणों में गिर पड़ी है मुनिवर जिस धर्म की खातर मैं सारा राज चोड़ कर आए और वो धर्म यदी मेरा चला गया तो मैं कहीं की नहीं रहूँगी आप किसी और के हाथ हमें दे देना मंजूर है कुछ देर में एक ब्रहमण देव आए उन्होंने आकर तारा का मोल किया और बेटा रोहित का मोल किया है वन वो दोनों को बीस बीस भार सोना में खरीद लिया अच्छा देखो केते हैं ना पिता का जो पाप था पिता का जो श्राब था वो बच्चे को भूगना पड़ा बई कलुआ मेहतर आया अब हरिशन के बल बच्चे कलुआ मेहतर आया और उसने आए कि कई वगवन जा पुरुष की कीमत क्या है बोले बीस वार सोना तो बोले इसे हमले elf यह एंपानी बरने का काम करेगा श्राब कभी धूरा नहीं होता है कालू मेतर ने हरिशन को खरी था तीन और प्राणियों की कीमत हो गई अलग-अलग होने के लिए जा रहे तारा ने अपने पती और नाम किया है बेटा ने पिता को प्रणाम किया है और जैसे ही प्रणाम किया है मेरे सज्णों दीरे दीरे समय हुआ हरिश्ण के आँखों से आशु निकल गए हे प्रभू दुनिया में मैं ही एक ऐसा पुरुस हूँ जो पत्नी परिवार पो बेच रहा हूँ इंसान सब कुछ बरदास कर सकता है परन्त अपने परिवार को नहीं बेचता है हे प्रभू इनके धर्म की सदार अच्छा करना मैया तारा रोयत से का हरिश्ण ने चाहे कितनी भी तकलीफ आजाए लेकिन अपने धर्म को छोड़ना नहीं तीनों प्राणी अलग अलग हुए मैया ऐसा विदीन शमय ऐसा संकीन शमय मैया तारा भी रोती गई बेटा रोता हुआ जा रहा है और माँ से कहता है मा सबके पिता अपने पुत्र को कितना कुछ करते हैं मेरे पिता मजधार छोड़के चल दिये मेरे भगवत प्रैमियो मैया ने बेटा को शांतुना परदान की है पुत्र रोनन मिया अब्रामण के घर भोजन बनाने का काम कर रही है बेटा पूजा के लिए फूल तोड़ कर लाता है और हरिशन्द महतर के घर पानी भर रहे है बारे समय पता नहीं कब क्या परिवर्तन हो जाए ओकर मां की रेखा न्यारी और भिधना तारे नारी तरे परमों की रेखा ज्यारी और भथतन तारे नाई तरे तारे नाई तरे रेविधना तारे नाई तरे कर तारे नाज करिसे नाज करे स्रेज ठना तारे नाज करे करमाओ की थे ठात्रारी भरना तारे ठना करे जो चक्त्रवर्ती राजा, सम्राट राजा, आज मैतर के घर पानी भर रहा है बारे समय, एक पल में राजा से बेकारी ओ बेकारी से राजा बच जाओ बताने जो सब परमात्मा की जथी आरे लग भोडा लग पाल की सिरपर छत्र फिरे अरे लग भोडा लग पाल की और खरत छत्र फिरे लग भोडा लग पाल की और खरत छत्र फिरे आरिशा चाट बर सकत वापी ना ताराए हो वेल कि चगहर दी नभाले तर्मोपी ते खाथ जारी जगदाथ जारे ना उटरे अपर मोपी ते खाथ जारी जगदाथ जारे ना उटरे तर्मोपी ते खाथ जारी जगदाथ जारे ना उटरे तर्मोपी ते खाथ जारे ना उटरे तर्मोपी ते खाथ जारे ना उटरे तर्मोपी ते खाथ जारी जगदाथ जारे ना उटरे बारी शमय पता नहीं कब केसा समय आ जाए एक दिन हरिश्चन देखो एक अफ्ता हो गया हरिश्चन ने भोजन नहीं किया है परवार से जुदा होने के बाद मेरे भगवत प्रमियों इधर हरिश्चन ने देखा एक दिन भोजन बना के रखा और भोजन करने को तयार हुए ही थे कि उसी समय विश्वा मत्राय और विश्वा मित्र ब्रामण रूप लेकर के कहने लगे अरे मैं बहुत भूंका हूँ कुछ हो तो थोड़ा सा खाने को दे दो तो जो थाली बनाकर भोजन की रखी हरिश्चन ने उठाई और विश्वा मित्र को दे दी फिर भूंके रह गए पानी भरने जब गंगाजी पर चले हरिश्चन तो भगवत प्रमियों ध्यान रखना सरीर इतना कमजोर है कि घड़ा उठ नहीं रहा है इधर मैया तारा चली है और तारा ने जब देखा तो हरिश्चन गोले तारा पुरानी उठावाएदे गगरिया मेरी गंडा जलकी हरा अधरिया तो तवाएदे गगरिया तो दो आधर गेरा मेरी गंडा जलकी हरां अरे पलपल ओतिया वेर मेरी रनिया तो ना मैं तो जाई हो रादी तो ना मैं तो जाई हो रादी ओ पैचलो ना जाई दगरिया हो रादी जंगा चलती जलो ना जाई जचरिया हो रादी तनक शाहरा दो मेरा घड़ा उठवा दो मैया तारा के निलगी श्वामी आप एक मेहतर के घर कार कर रहे और में एक प्रामण के घर यदि आपके घड़ा से हाथ लगायो तो मेरो धर्म नस्ट होएगा मैं आपको एक अकल बता रहे हैं गहरे जल में गोश जाओ और तनक साहरा लेने से आपका घड़ा उठ़ जाएगा हरिशन बोले बारे समय जो पतनी मेरे इशारों में काम करती थी आज वो मुझे उपदेश दे रहे हैं कोई बात नहीं बगवान पर भरोशा किया गहरे जल में गोश गए और तनक साहरा लेके घड़ा उठाके सर में रखा जैसी कालू महतर के सामने गए पैर में ठोकर लगी और घड़ा जमीन में गिरके फूट गया यह सच है जब किशी पर विपत्ती आती है न तो गहाव में गहाव होता है महराज हरिश्ण्द खाली आत हरिश्ण्द के यानि कलूआ के सामने पहुचे कलूआने का ओरे अरिया मेरा घड़ा का है चमा करना महराज पैर में ठोकर लगनी से घड़ा जमीन में गरिके फूट गया अच्छा क्या तू भूजनी करता है जो दुकान लगा रखी थी महराज हरिश्ण्द के लिए बोले यहां से जो मनाई सो खाना इसका पेमेंट तो हम करेंगे और जिसमें कलुआ मेतर ने ये पता किया तो हरिश्ण्द ने एक हफता हो गया एक बिस्किट तक नहीं खरीदा ऐसी परिवार की जुदाई का कस्ट कुछ नहीं खाया कलुआ मेतर समझेगा इसका सरीर कमजोर है पुले आस्या तुमारा पानी भरने का काम समाता है अब तुम मरगट पे लाठी ले और पेरा दे जो मुरदा है उसे दफनाना करकपन लेना और उसे दफनाना हरिश्ण्द कहने लगे भाईया इस मरगट से भी गटिया काम दे दो वो भी श्वीकार है देखिए आज मरगटियवन गए हरिश्ण्द पेरा दे रही है 하면서 मा को नहीं पता है हरिश्ण्द को नहीं पता है हमारी दुणिया और आधेरे में जाने वाली है एक दिन प्रहमद देव क्यों ब्रह्मर देव नाराज हो रहे हैं बेटा ने का मा चिंता ना करो चवरिया हाथ में ली और मा ने मुख चूमा है और बेटा को विदा किया है मा को नहीं पता है कि मैं अंतिम विदाई कर रहे हैं पुत्र की बेटा रोयतास बगीचे में पहुचा है और चुन-चुन के फूल रखने लगा एक बहुत सुन्दर पुस्व है विश्वा मित्र को चे नहीं पड़ा नाक बनके उस फूल में जाकर के बैठ गई जैसे रोयतास आके बढ़ा तो रोयतास ने देखा ये बहुत सुन्दर पु बढ़ाया तो नाक बनके विश्वा मित्र ने डस लिया पोल गोविंद भगवान की तो रोयतास जमीन में गिर पड़ा आओ अब भी होसो के जमीन में गिर पड़ा है हलो हमारे शजी भहाया राजी बहाया जो है इनकी धरंपतनी दोनों भाविया संबान कर रही है माला से बहुत बहुत आपको बढ़ाई सदा आगे बने और छोटी बहर रूवी का भी सम्मान करेंगे मैं भगवान से काम ना करेंगे सदा सुक में जीवा रहे सदा आगे बढ़ें बोल गोविंद भगवान की श्री शुकदेव जी कहते हैं राजन आज मैया ने जैसे ही ब्रह्मर देव ने आवाज लगाई कासी के लोगो किसी मा का लाल नांगने डस अपने पुत्र को ले आए तारा ने जैसे सुना मेरे बेटे के अलावा कोई नहीं हुगा ब्रह्मर देव के पास गई मुझे आ गया तो मैं जा रही हूँ मेरे बेटा को नांगने डसा है और मैं अपने बेटा को देखा है भाराज ब्रह्मर देव केने लिए